Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम अपने इस चैनल पर डिस्कस कर रहे हैं LT Commission 2022। इस वीडियो से पहले भी हमने इसके बहुत से पार्ट्स को डिस्कस करा है। अगर अभी तक आपने उन्हें नहीं देखा है तो आप उन्हें भी देख सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, इसी के साथ आपको बता दूं, LT Commission 2021 से संबंधित भी हमने एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है, या तो फिर यही प्लेलिस्ट में इस वीडियो को मैं शामिल कर दूंगा। वहाँ पर जाकर आपको उस प्लेलिस्ट को भी देखना है, वहाँ पर भी आपको महत्वपूर्ण टॉपिक्स प्रदान किए गए हैं। तो चलिए करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। हाँ, अगर अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रदान कर दिया गया है। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे छंदों के बारे में। स्पेशली छंद वो होंगे मात्रिक छंद। तो जो मात्रिक छंद है उन्हें देख लेते हैं। मात्रिक छंद में कौन-कौन से छंद आते हैं पहले उन्हें देख लेते हैं। चौपई, चौपाई, अरिल, बरबै, रोला, दोहा, सोरठा, हरिगीतिका, आल्ह, कुंडलिया, छप्पे या उलाला। फिर से बता देता हूँ, चौपई, चौपाई, अरिल, बरवे, रोला, दोहा, सोरठा, हरिगीतिका, आल्ह, कुंडलिया, छप्पे, उल्लाला, ये प्रमुख हैं मात्रिक छंद। आगे मैं इनकी मात्राएं इत्यादि आपको बता देता हूँ। तो जो चौपई छंद है इसकी मात्राएं कितनी हैं? इसकी मात्राएं हो जाएंगी पंद्रह, याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। इसके पश्चात है चौपाई, इसमें सोलह मात्राएं हो जाएंगी। इसको मैं याद रखने की आपको ट्रिक बता देता हूँ। अगर आपको याद हो गया कि जो चौपाई है इसमें कितनी मात्राएं हैं, इसमें हो जाएंगी पंद्रह मात्राएं। देखिए ये लिखा है चौपई, तो जो चौपई लिखा है इसमें हो जाएंगी पंद्रह मात्रा। ठीक है, अगर हम चौपाई कर दें तो उसमें सोलह मात्रा हो जाएंगी। तो यहाँ से अगर हम चौ पा, पा के वास्ते अगर हम आ की मात्रा लगा दें तो ये पा हो जाएगा और इसमें एक मात्रा बढ़ जाएगी तो ये सोलह हो जाएंगी। इस प्रकार से ये ट्रिक है, इस प्रकार आपको याद रखना है। तो जो चौपाई हो गई इसमें हो जाएंगी मात्राएं सोलह। इसके पश्चात आगे है अरिल। तो जो अरिल है इसमें है सोलह मात्राएं। फिर बरबै है, इसमें उन्नीस मात्राएं हैं। रोला है, सबसे अधिक पूछा जाने वाला प्रश्न है रोला, इसमें कितनी मात्राएं हैं? बाईस मात्राएं हैं, याद रखिएगा इसको। फिर जो दोहा है ये भी अधिकतर पूछा जाता है, इसमें चौबीस मात्राएं हैं। रोला में बाईस, दोहा में चौबीस। फिर जो सोरठा है इसमें भी चौबीस मात्राएं हैं। फिर जो हरिगीतिका है इसमें अट्ठाईस मात्राएं हैं।
जो हरिगीतिका से मुझे एक प्रश्न याद आता है, द्विवेदी युग का एक ऐसा प्रसिद्ध रचनाकार है जिसे हरिगीतिका छंद का बादशाह माना जाता है, उसका नाम आपने बताना है। ये प्रश्न आपके लिए छोड़ देता हूँ। आगे है आलह, जो जो आलह है इसमें है इकतीस मात्राएं। फिर है कुंडलिया। कुंडलिया दो छंदों को मिलाकर बनता है, कौन कौन से? दोहा और रोला। कुंडलिया बनता है दोहा और रोला को मिलाकर, इंपॉर्टेंट है, ये परीक्षा में पूछा जाता है। तो जो दोहा है इसमें चौबीस मात्राएं होती हैं और जो रोला है इसमें बाईस मात्राएं होती हैं। फिर जो छप्पई छंद है ये बनता है रोला और उल्लाला को मिलाकर। तो जो रोला है इसमें कितनी मात्राएं हैं? बाईस मात्राएं हैं। उल्लाला इसमें अट्ठाईस मात्राएं हैं। अंत में है उल्लाला, इसमें अट्ठाईस मात्राएं हैं। तो इस प्रकार से कुछ ये ट्रिक है, इसे आप याद करिएगा या फिर इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, यहाँ से अवश्य प्रश्न बनता रहता है। आगे है वर्णिक छंद या बार्णिक छंद आप इसे कह सकते हैं। तो जो वर्णिक छंद है इसमें कौन कौन से छंद आते हैं? तोटक, सवैया, घनाक्षरी या रूप घनाक्षरी। कौन कौन से हैं? तोटक, सवैया, घनाक्षरी या रूप घनाक्षरी। तो चलिए देखते हैं इसमें कितनी कितनी मात्राएं आती हैं। जो तोटक है इसमें बारह आती हैं, सवैया इसमें बाईस से लेकर छब्बीस आती हैं, फिर घनाक्षरी है इसमें इकतीस आती हैं, रूप घनाक्षरी में बत्तीस आती हैं, याद रखिएगा। इसके पश्चात हम रुख करते हैं अब पाश्चात्य काव्यशास्त्र की तरफ। तो यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण पंक्तियाँ हैं, उन्हें मैं आपके समक्ष लाया हूँ, तो चलिए देखते हैं। तो जो महत्वपूर्ण कथन है पाश्चात्य काव्यशास्त्र का, दास्ता मृत्यु से भी भयावह है, ये कथन किसका होगा? तो ये कथन हो जाएगा प्लेटो का। किसका है? प्लेटो का। दास्ता मृत्यु से भी भयावह है, ये प्लेटो का कथन होगा। और ये भी पूछा जाता है कि ये कथन प्लेटो ने किस रचना में कहा था? रिपब्लिक नामक जो इनकी रचना है वहाँ पर प्लेटो ने ये कथन कहा था। आगे है काव्य को सत्य से तिगुना दूर बताया है। किसने काव्य को सत्य से तिगुना दूर बताया है? प्लेटो ने ही ये बताया था, या प्लेटो का ही ये कथन हो जाएगा, ये भी महत्वपूर्ण है। इसके पश्चात है अगला महत्वपूर्ण कथन, ज्ञान की सभी शाखाओं में अबाध गति है। क्या है? ज्ञान की सभी शाखाओं में अबाध गति है, ये किसका मत है? ये मत हो जाएगा अरस्तु का। और अरस्तु का समय पूछा जाता है कई कई बार, क्या अरस्तु का समय क्या है? तो ये तीन सौ चौरासी हो जाएगा। तीन सौ चौरासी ईस्वी पूर्व इनका समय माना जाता है। तीन सौ चौरासी ईस्वी, ईस्वी पूर्व नहीं ईस्वी।
तो यहाँ से मुझे एक और प्रश्न याद आ जाता है। कई बार ये प्रश्न बनता है कि जो अरस्तु के गुरु कौन थे? तो अरस्तु के गुरु थे प्लेटो। और प्लेटो के गुरु कौन थे? प्लेटो के गुरु थे सुकरात। इसी प्रकार जो सिकंदर महान के गुरु पूछे जाते हैं, सिकंदर महान के गुरु कौन थे? तो ये थे अरस्तु। इसे भी याद रखिएगा, यहाँ से भी प्रश्न बनता रहता है। आगे जो अरस्तु की कुछ प्रमुख रचनाएं हैं उन्हें देख लेते हैं। पेरीपोइतिकेस क्या है? पेरीपोइतिकस, इसे काव्यशास्त्र भी कहा जाता है, इनकी रचना है। इसके पश्चात है तेखनेस रितोरिकेस। क्या है? तेखनेस रितोरिकेस, इसे भाषा शास्त्र भी कहा जाता है। इसके पश्चात है वसीयतनामा। इसमें जो दास प्रथा की मुक्ति के बारे में अरस्तु ने कहा था। एक बार फिर से बता देता हूँ, पेरीपोइतिकेस या काव्यशास्त्र, तेखनेस रितोरिकेस भाषा शास्त्र, वसीयतनामा, ये तीन इनकी प्रमुख रचनाएं मानी जाती हैं। तो आपसे ये प्रश्न बन सकता है कि जो वसीयतनामा है इसमें किस चीज़ की इन्होंने घोषणा की थी? तो अरस्तु ने वसीयतनामा में घोषणा की थी दास प्रथा की मुक्ति से संबंधित विचार इन्होंने इस ग्रंथ में रखे थे। तो चलिए आगे देख लेते हैं। आगे है पेरीपोइतिकेस, ये है इस पुस्तक का मूल यूनानी नाम, ठीक है ना। इसका वास्तविक नाम क्या है? इसका वास्तविक नाम है काव्यशास्त्र। आगे इसमें कुछ और तथ्य दिए गए हैं। जो पेरीपोइतिकेस है इसमें 26 अध्याय हैं और 50 पृष्ठ हैं। क्या है? इसमें 26 अध्याय हैं और 50 पृष्ठ हैं। टी बिन स्टैनली के द्वारा पेरीपोइतिकस रचना का ऑन पोइटिक्स नाम से अनुवाद किया गया था। और कब किया गया था ये अनुवाद? 1780 ईस्वी के आसपास। इसके पश्चात है अरस्तु के द्वारा कुम्हार द्वारा घड़ा निर्माण का उदाहरण भी दिया गया है। तो ये परीक्षा में पूछा जाता है कि कुम्हार द्वारा घड़ा निर्माण का उदाहरण किस पाश्चात्य काव्यशास्त्री के द्वारा दिया गया है? तो ये दिया गया है अरस्तु के द्वारा। आगे है अरस्तु ने काव्यशास्त्र में त्रासदी, महाकाव्य, प्रहसन आदि का वर्णन किया है। क्या क्या है? अरस्तु ने जो इनकी काव्यशास्त्र नामक पुस्तक है पेरीपोइतिकेस, इसमें त्रासदी, महाकाव्य, प्रहसन आदि का वर्णन किया है। तो जो त्रासदी का अलग नाम है ट्रेजेडी, महाकाव्य का एपिक और प्रहसन का कॉमेडी, इनका भी जिक्र किया है अरस्तु ने। आगे है दुखांतक के छह अंक माने जाते हैं। क्या है? दुखांतक के छह अंक माने जाते हैं।
काव्य दोष के आधार छह माने हैं अरस्तु के द्वारा। काव्य दोष छह माने हैं काव्य दोष। फिर है मिमेसिस, कथारसिस आदि शब्दों का प्रयोग भी अरस्तु के द्वारा किया गया है। तो ये प्रश्न यहाँ से अधिकतर बनता है कि जो मिमेसिस का अर्थ क्या है। मिमेसिस का अर्थ होता है अनुकरण। और जो ये प्रश्न भी बनता है कथारसिस का क्या अर्थ होता है, तो ये होता है विरेचन। तो इनका भी आपने अर्थ जानना है और किसके द्वारा ये प्रयोग में लाए गए हैं, अरस्तु के द्वारा ये प्रयोग में लाए गए हैं। आगे है अरस्तु के द्वारा पहली बार उपयोगी कला और ललित कला के बीच में भेद स्पष्ट किया गया था और जो ललित कला है इसे स्वायत्त घोषित किया था, ठीक है ना। इससे पहले ललित कला को उपयोगी कला या आर्ट का ही एक भाग माना जाता था। अरस्तु ही ऐसे पहले विद्वान थे जिन्होंने ललित कला को उपयोगी कला से अलग माना था या स्वायत्त घोषित किया था।